मैं सुरू जैसे भारत के आध्यात्मिक केंद्रों ने जिस योग उर्जा को सदियों से पोशित किया, आज वो योग उर्जा विश्व स्वास्त को दिशा दे रही है। आज योग वैस्विक सहयोग का पारस्पारिक आधार बन रहा है। आज योग मानो मात्र को निरोग जीवन का विश्वास दे रहा है। हम आज सुवह से देख रहे हैं कि योग की जो तस्वीरें कुछ वर्ष पहले केवल घरों में आध्यात्मिक केंद्रों में दिखती थी, वो आज विश्व के कौने कौने से आ रही है। ये तस्वीरें आत्मिक बोध के विस्तार की तस्वीरें हैं। ये तस्वीरें एक सहच, स्वाभावी और सांजी मानविये चेतना की तस्वीरें हैं। खास तोर पर तब जब दुनिया ने बीते दो सालों में सदी की इतनी बड़ी महामारी का सामना किया हो। इन परिश्तितियों में देश, द्वीप, महाद्वीप की सिमाओं से उपर योग दिवस का ये उत्सा, ये हमारी जिवडता का भी प्रमान है। योग अब एक वैश्विक पर्व बन गया है। योग किसी व्यक्ति मात्र के लिए नहीं संपूर्ण मानवता के लिए हैं। इसलिए इस बार अंतर राष्टिय योग दिवस की थीम है योगा पर हुमेनिटी। मैं इस थीम के जरिये योग के इस संदेश को पूरी मानवता तक पहुचाने के लिए उनाइटेड नेशन्स का और सभी देशों का रजय से धन्यवाद करता हूं। मैं दुनिया के सभी नागरिकों का भी सभी भारतियों की तरफ से अभिनंदन करता हूं।